प्रभात विद्यार्थियों, आज हम पाठ सात मुकदमा उसका आगे का भाग देखेंगे। उसके पहले हम देखेंगे आज का सुविचार। नित नए हो रहे आविष्कार, नित नए हो रहे आविष्कार, प्रदूषण बढ़ा रहे लगातार। रोकना है अगर प्रदूषण बढ़ने की गति तो उपयोग में लानी होगी अपनी मति। इसका अर्थ यह है कि रोज, नित यानी रोज रोज नए नए आविष्कार हो रहे हैं और यह नए आविष्कार प्रदूषण बढ़ा रहे हैं। पर हमें यह प्रदूषण बढ़ने की जो गति है, जो चाल है, उसे रोकना होगा और उपयोग में लानी होगी अपनी मति अर्थात बुद्धि। बुद्धि से हमें काम लेकर प्रदूषण को रोकना होगा, क्योंकि आविष्कार तो होंगे और आविष्कार होना भी जरूरी है, पर उस आविष्कार से होने वाले जो प्रदूषण है, जो नुकसान है, उसे हमें रोकना है। तो अब हम हमारे पाठ की ओर बढ़ते हैं। पाठ तीन मुकदमा, जिसमें पहले भाग में हमने देखा था कि लोग पानी की शिकायत करते हैं, पानी को दूषित और अस्वच्छ कहते हैं, और उसकी शिकायत लेकर जब लोग आते हैं तब पानी अपने लिए कहता है कि मैं स्वयं दूषित नहीं होता हूँ, मुझे लोगों ने दूषित किया है, मुझे लोगों ने अस्वच्छ किया है। फिर आरोप लगाते हैं कि जहाँ मर्जी हो यहाँ वहाँ वो बरसता है। उस पर भी पानी कहता है कि जहाँ ढलान हो मैं वहाँ जाता हूँ, मुझे अपने आप वहाँ दिशा मिल जाती है, क्योंकि लोग अब पहाड़ियों को भी काट कर वहाँ पे घर बना बना रहे हैं, खुले मैदानों में घर बना रहे हैं। तो पानी कहता है मेरे लिए अब जगह ही नहीं रह गई है। इस प्रकार से पानी अपने बारे में कहता है। तो अब हम आगे का भाग देखेंगे। दूसरा दृश्य, वैसा ही दरबार, इस बार पानी की जगह हवा है। हवा बनी लड़की के पंख उड़ रहे हैं। पर्दे के पीछे रखे पंखे की हवा सीधे उस पर पड़ रही है। साय साय की हल्की आवाज आ रही है। महाराज, मंत्री, हवा के प्रति लोगों की क्या शिकायतें हैं? एक आदमी आगे आता है। महाराज कहते हैं कि मंत्री जी, हवा के प्रति लोगों की क्या शिकायतें हैं जरा बताना। तो उसमें से एक आदमी आगे आता है। आदमी कहता है, महाराज की जय हो। महाराज, आजकल हवा में खुशबू नहीं होती, हर समय हमारे यहाँ बदबू फैलाती है।
इसकी बदबू के कारण रहना मुश्किल हो गया है। अब एक आदमी आगे आता है, वो आदमी कहता है कि महाराज की जय हो। महाराज, आजकल आजकल फिर से कौन सा शब्द हुआ? युग्म शब्द। कि हवा में खुशबू नहीं है, खुशबू यानी सुगंध, उसका विरुद्धार्थी बदबू। खुशबू की नहीं है, अब बदबू हवा फैलाती है। इसकी बदबू के कारण रहना मुश्किल हो गया है। मुश्किल कठिन, उसका विरुद्धार्थी आसान। फिर हवा क्या कहती है? महाराज, यह आरोप झूठा है। बदबू के कारण तो मेरा जीना कठिन हो गया है। अपने आप में मेरे पास न तो खुशबू है, न बदबू। पहले ऐसा नहीं होता था। आजकल ये लोग मेरे मरे हुए पशु पक्षियों को यहाँ वहाँ डाल देते हैं। अब हवा कहता है कि महाराज, यह आरोप झूठा है। बदबू के कारण तो मेरा जीना खुद कठिन हो गया है। अपने आप अपने आप फिर से युग्म शब्द। मेरे पास न तो खुशबू है और न बदबू है। पहले ऐसा नहीं होता था। आजकल ये लोग मरे हुए पशु पक्षियों को यहाँ वहाँ डाल देते हैं। पशु पक्षियों यहाँ वहाँ, युग्म शब्द। वह कहता है कि आजकल लोग मरे हुए पशु पक्षियों को यहाँ वहाँ कहीं पर डाल देते हैं। उनके कारण मैं बदबू वाली हो जाती हूँ। इनके कारखानों से निकली गंदगी और गैसें मुझमें घुल जाती है और यह बदबू दूर तक फैलती रहती है। मुझे याद है कि एक बार भोपाल के एक कारखाने से निकली जहरीली गैस मुझ पर सवार होकर दूर दूर तक फैल गई थी और कितने ही लोग रात में सोए हुए ही मौत के मुँह में चले गए थे। इन लोगों से कहिए कि ये गंदगी के ढेर न लगाए, सफ़ाई रखे, कचरे से कंपोस्ट खाद बनाए। अब वह कहता है कि मैं स्वयं नहीं गंदगी कर रहा हूँ, लोग पशु मरे हुए पशु पक्षियों को यहाँ वहाँ डाल देते हैं, जिसके कारण हवा में बदबू फैलती है और वह घर घर पहुँचती है। वह कहता है कि मुझे एक बार याद है कि भोपाल में एक कारखाने में से निकली हुई जहरीली गैस हवा में सवार हो गई थी, यानी हवा में मिल गई थी और दूर दूर तक फैल गई थी, जिसके कारण कितने लोग तो जो नींद में ही थे, वे नींद में ही मर गए थे। वह कहता है कि लोगों से कहिए कि गंदगी के ढेर न लगाए और सफ़ाई रखे और जो गंदा सामान है या झूठा है, उससे कंपोस्ट खाद बनाए।
लेकिन तुम अचानक चलकर हमारी आँखों में मिट्टी डाल देती हो, सब कुछ तबाह कर देती हो। क्या इसका हमने तुम्हें न्योता दिया है? अब वह आदमी कहता है कि तुम अचानक अचानक यानी एकाएक आती हो और लाखों आँखों में मिट्टी डाल देती हो। लेकिन तुम अचानक आती हो और आँखों में मिट्टी डाल देती हो, सब तबाह कर देती हो यानी खत्म कर देती हो। क्या इसका तुम, हमने तुम्हें न्योता दिया है? क्या इसके लिए हमने तुम्हें न्योता देना यानी तुम्हें आमंत्रण दिया है? हवा कहती है, मैं किसी के निमंत्रण का इंतजार नहीं करती, चलना मेरा काम है। आप कहते हो तो लो, मैंने चलना बंद किया। हवा का चलना बंद हो जाता है, सभी घुटन महसूस करते हैं। वह कहती है, मेरा तो काम चलना है, अगर आप कहते हो तो मैं चलना बंद कर देती हूँ। और हवा कुछ देर के लिए रुक जाती है और उतनी देर में लोगों को घुटन महसूस होने लगती है, लोगों की सांस बंद होने लगती है। तभी आदमी कहता है, अरे हवा रानी, नाराज मत हो, धीरे धीरे तो चलो, सांस लेना मुश्किल हो रहा है। तुम चलोगी नहीं तो लोग जिंदा कैसे रहेगा रहेंगे। हवा बहने लगती है। और अब हवा को कहते हैं कि अरे हवा रानी, अब अरे हवा रानी, यह विस्मयादिबोधक वाक्य है। वह कहती है कि नाराज मत हो, धीरे धीरे तो चलो। धीरे धीरे युग्म शब्द, और धीरे धीरे कौन सा शब्द है? क्रिया विशेषण अव्यय। सांस लेना मुश्किल हो रहा है, तुम चलोगी नहीं तो लोग जिंदा कैसे रहेंगे? रहेंगे के बाद कौन सा चिन्ह है? प्रश्नवाचक। हवा के महाराज, हवा के बारे में कोई और शिकायत? महाराज, हम अपने घर साफ सुथरे रखते हैं, पर हवा आंधी बनकर आती है और हमारे घर रेत और कूड़े से भर देती है। हवा तो बहे, पर आंधी क्यों? हवा, महाराज, आंधी से इनका मतलब मेरे तेज चलने से है। वैसे तो मैं हर समय बहती रहती हूँ, पर इन्हें जब गर्मी लगती है तब क्या होता है, तो पंखा चलाकर मेरी गति बढ़ा लेते हैं। अब यहाँ पे महाराज कहते हैं कि अब कोई और शिकायत है किसे? तब एक औरत कहती है कि महाराज, हम अपने घर साफ सुथरा रखते हैं, पर हवा बनकर आंधी, हवा आंधी बनकर आती है और हमारे घर रेत और कूड़े से भर देती है। हवा तो बहे, पर आंधी क्यों? तब हवा कहता है कि महाराज, आंधी से इनका मतलब है मेरे तेज चलने से। वैसे तो मैं बहती रहती हूँ, पर इन्हें जब गर्मी लगती है तब यह हवा तेज कर लेती।